हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल Mummy Ki Tasty Rasoi में स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम हेल्दी बादाम ड्रिंक की रेसिपी। फ्रेंड्स, इसमें कोई कलर, कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, बहुत ही हेल्दी है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। नई वीडियोज़ के लिए बेल आइकन को प्रेस करिए। तो चलिए बादाम ड्रिंक बनाना स्टार्ट करते हैं। badam milk बनाने के लिए मैंने यहाँ पर वन लीटर toned milk लिया है। आप फुल फैट मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि फाइनली दूध को हमें बॉईल करके थिक करना है, इसलिए आप जो भी मिल्क यूज़ करेंगे उससे हमारा badam milk shake बहुत ही अच्छा बनेगा। मैंने यहाँ पर पंद्रह से बीस बादाम को ओवरनाइट सोक करके रखा था, उसके बाद इसे पील कर लिया है। फोर टेबलस्पून मैंने चीनी ली है, थोड़े से kesar strands. थोड़ा सा दूध फ्रेंड्स मैं इसमें से एक बाउल में निकाल रही हूँ, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। आइए अब badam milk बनाना स्टार्ट करते हैं। badam milk बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हैवी बेस की एक कढ़ाई ली है, इसमें अब हम दूध ऐड करेंगे। हाई फ्लेम पर दूध में बॉईल आने देते हैं। आप देख सकते हैं दूध में बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। जैसे ही दूध में बॉईल आ जाता है, हम एक स्पून की हेल्प से लगातार चलाते हुए इसे पकाना है। फ्लेम को अब हम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर अब हम दूध को थोड़ा सा पकने देते हैं। अब हमें दूध को पंद्रह से बीस परसेंट तक कम करना है, जिससे कि ये थोड़ा सा थिक हो जाए। इतने फ्रेंड्स हमारा दूध पक रहा है, आइए हम और तैयारी कर लेते हैं। अब हमने जो बादाम भिगोकर रखे हुए थे इन्हें हम ग्राइंड करेंगे। इसके लिए एक मिक्सिंग जार लीजिए, उसमें हम अपने सभी बादाम ऐड कर देंगे। बादाम को हम इस तरह से ग्राइंड नहीं कर सकते, इसलिए फ्रेंड्स जो मैंने दूध बचाया था उसे हम इसमें डाल देंगे। और आइए इसे अब ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए मैंने बादाम को पीस लिया है और ये देखिए मैंने किस तरह का पेस्ट बनाया है। बिल्कुल एकदम फाइन पेस्ट भी नहीं है और ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है। बस हमें इसी तरह का बादाम पीसना है। अब हम इसे एक तरफ रख देते हैं और अपने मिल्क की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा दूध अब काफ़ी थिक हो चुका है और ये साइड में जितना भी दूध जम जाता है इसे आप स्क्रैच कर लीजिए। ये देखिए इस तरह से हम जितना भी साइड में सारा दूध जम जाता है इसे हम स्क्रैच कर लेंगे इस तरह से। आपको इसे लगातार हिलाते रहना है, क्योंकि अगर आपने हिलाया नहीं तो हमारा दूध नीचे तली में लग जाएगा। अब दूध हमारा थोड़ा सा थिक हो गया है। अब मैं इसमें हमने जो बादाम पीसे हैं वो ऐड कर दूंगी।
ये देखिए, मैंने जो बादाम पीसे थे उसे एक बाउल में निकाल लिया है और अब हम इसे इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही साथ मैं इसमें ऐड करूंगी थोड़े से kesar strands. ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मैंने सिर्फ कलर और फ्लेवरिंग के लिए यूज़ करे हैं, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम फ्रेंड्स इसे बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार हिलाते हुए पाँच मिनट तक के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, आप देख सकते हैं हमारा दूध काफ़ी थिक हो चुका है और इसका कलर देखिए कितना बढ़िया हमारा कलर आया है इसमें। आप देखिए फ्रेंड्स, दूध का लेवल भी देख सकते हैं कितना कम हो गया है और इसे लगातार हिलाते हुए पकाया है। जितना भी दूध साइड में जम जाता है उसे भी मैंने साथ के साथ स्क्रैच कर लिया था। अब मैं इसमें ऐड करूंगी चीनी। One two three four, four tablespoon मैंने इसमें चीनी ऐड करी है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैं थोड़ा सा इसमें इलायची पाउडर भी ऐड करूंगी। ये देखिए, बिल्कुल थोड़ा सा। अब हम फ्रेंड्स चीनी डालने के बाद दूध को दो मिनट के लिए और पकाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा badam milk बनकर बिल्कुल रेडी है।
ये साइड में जितना भी दूध जम गया था मैंने सारा स्क्रैच कर लिया है और दूध में मिला लिया। ये देखिए, अब मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा दूध कितना थिक हो गया है। बस हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। badam milk हमारा बिल्कुल रेडी है। आइए इसे अब सर्व करते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, हमारा badam milk बनकर बिल्कुल रेडी है। अभी विंटर का सीज़न है तो हम इसे गरम-गरम ही सर्व कर सकते हैं। अगर आपने इसे गर्मियों में बनाया है, थोड़ा सा इसे रूम टेम्परेचर पर आने पर एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। आइस क्यूब नहीं डालनी है, बिना आइस क्यूब डाले ही इसे सर्व कीजिए। देखिए हमारा badam milk shake बनकर बिल्कुल रेडी है। आइए इसे सर्व करते हैं। अब थोड़े से बादाम से हम इसे गार्निश करते हैं। देखिए हमारा badam milk shake बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत इजी है फ्रेंड्स इसे बनाना। ज़्यादा से ज़्यादा मुझे ये बनाने में पंद्रह मिनट लगे हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।